नमस्कार, मैं हूं शिवांगी, आप सबों का स्वागत है Bihari Media में। आज है 7 अगस्त 2023, तो चलिए जानते हैं 15 बड़ी खबरों को विस्तार से। पहली खबर है, बिहार में आज होगी भारी बारिश, मौसम विभाग की चेतावनी, ऑरेंज और येलो अलर्ट जारी। मौसम विभाग के अनुसार आज 9 अगस्त तक उत्तर बिहार में मानसून मेहरबान रहेगा। इस दौरान भारी बारिश की संभावना जताई गई है। बिहार के 10 जिलों में सोमवार को भारी बारिश और बहुत भारी बारिश होने के आसार है। मौसम विभाग ने 8 जिलों के लिए ऑरेंज अलर्ट और 2 जिलों में येलो अलर्ट जारी किया है। इस बीच राज्य भर में आज नालंदा में सर्वाधिक निन्यानवे मिमी बारिश हुई। मौसम विभाग की ओर से मिली जानकारी के अनुसार सोमवार से उत्तर बिहार की ओर बारिश की गतिविधियां बढ़ेगी। इस बीच मौसम विभाग के अनुसार 7 अगस्त को सभी जिलों में मेघ गर्जन व वज्रपात का अलर्ट है। अररिया, पूर्णिया, कटिहार, बांका, पटना, वैशाली, मुजफ्फरपुर में बहुत भारी वर्षा व सहरसा, मधेपुरा, खगड़िया, सुपौल, मधुबनी व समस्तीपुर में भारी बारिश की चेतावनी है। नियोजित शिक्षकों को मिलेगा राज्यकर्मी का दर्जा, नीतीश सरकार लाएगी नया सिस्टम। आने वाले कुछ दिनों में बिहार सरकार कार्यरत शिक्षकों की मांगों को लेकर ठोस कदम उठाने वाली है और उस पर काम भी शुरू होगा। शनिवार को सीएम नीतीश कुमार ने नियोजित शिक्षकों के मामले पर महागठबंधन के नेताओं के साथ बैठक की थी, जिसमें शामिल नेता ने कहा था कि बिना किसी स्क्रीनिंग के सभी नियोजित शिक्षकों को सरकारी कर्मचारी का दर्जा देना संभव नहीं होगा। जबकि वाम दलों के नेताओं ने जोर देकर कहा कि सभी कार्यरत शिक्षकों को सरकारी कर्मचारी का दर्जा देने में कोई बड़ा वित्तीय बोझ नहीं पड़ेगा, जिस पर सीएम नीतीश ने गौर करने की बात कही। लेकिन ये तो स्पष्ट है कि भूसी से गेहूं निकालने के लिए स्क्रीनिंग होना चाहिए। सरकार साल के अंत तक बिहार लोक सेवा आयोग के माध्यम से एक दशमलव सात जीरो लाख से अधिक शिक्षकों की नियुक्ति करने जा रही थी। संसदीय कार्य मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा कि वर्षों से काम कर रहे शिक्षकों को बीपीएससी परीक्षा से नहीं गुजरना होगा, बल्कि उनके लिए एक नया सिस्टम तैयार किया जाएगा ताकि ये सुनिश्चित किया जा सके कि पुरानी प्रणाली में योग्य लोगों के साथ कोई भेदभाव न हो। जिन लोगों ने बीपीएससी के लिए आवेदन दिया है वो सीधे वहां पहुंच सकते हैं। शिक्षा विभाग को तौर तरीके तैयार करने के लिए कहा गया है और जल्द ही शिक्षा विभाग के साथ एक और बैठक बुलाई जाएगी। खेती के लिए मिलेगी 16 घंटे बिजली, किसानों के लिए नीतीश सरकार का बड़ा ऐलान। अल्प वर्षापात वाले क्षेत्रों में खेती के लिए 16 घंटे बिजली की आपूर्ति की जाएगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अधिकारियों को ये निर्देश दिया। इसके पहले मुख्यमंत्री ने एक अणे मार्ग स्थित संकल्प में अल्प वर्षापात से उत्पन्न स्थिति की समीक्षा की ओर और अधिकारियों से किसानों को हर संभव सहायता उपलब्ध कराने के लिए कहा।
उन्होंने कहा कि इन क्षेत्रों में कम से कम 16 घंटे बिजली उपलब्ध कराए। कृषि कार्य हेतु किसानों को डीजल अनुदान की राशि वितरण में और तेजी लाने का निर्देश दिया ताकि किसानों को पटवन में सहूलियत हो सके। मुख्यमंत्री ने लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण विभाग को पेयजल की उपलब्धता सुनिश्चित कराने को कहा। साथ ही सभी चापाकल चालू करने और नए चापाकल लगाने का कार्य एक सप्ताह में पूरा करने का भी निर्देश दिया। बीपीएससी ने जारी की अधिसूचना, 24 से 26 तक दो पालियों में होगी शिक्षक भर्ती परीक्षा, अभ्यर्थी 10 अगस्त से एडमिट कार्ड कर सकेंगे डाउनलोड। बिहार में बीपीएससी की ओर से कराई जाने वाली बिहार शिक्षक भर्ती के लिए आयोजित की जाने वाली भर्ती परीक्षा 24 अगस्त 2023 से लेकर 26 अगस्त तक आयोजित की जाएगी। परीक्षा दो पालियों में होगी। इसके अलावा एडमिट कार्ड को लेकर भी बीपीएससी ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। बीपीएससी ने कहा है कि एडमिट कार्ड परीक्षा से 14 दिन पहले यानी 10 अगस्त से मिल जाएंगे। ऐसे में जिन उम्मीदवारों को एडमिट कार्ड का इंतजार है वो 10 अगस्त से एडमिट कार्ड आधिकारिक website H T T P S dot B P S C dot B I H dot N I C dot in पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। आपको बता दें कि इस भर्ती परीक्षा के जरिए कुल एक लाख सत्तर हजार चार सौ सोलह चार सौ इकसठ शिक्षक पदों पर नियुक्तियां होनी है। ये भर्तियां कक्षा एक से पाँच, कक्षा नौ से दस और ग्यारह से बारह तक की कक्षाओं में शिक्षकों के लिए विभिन्न विषयों के लिए की जाएगी। इस भर्ती में चयन केवल लिखित परीक्षा से होगा, इंटरव्यू नहीं होगा। चाचा के लिए हाजीपुर सीट छोड़ने को तैयार चिराग, जमुई में कहा जवानी में यहां आया था, अब बुजुर्ग बनकर जाऊंगा। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान ने इशारों इशारों में साफ कर दिया है कि वे जमुई से ही अगले लोकसभा का चुनाव लड़ सकते हैं। चिराग रविवार को अमृत भारत स्टेशन योजना कार्यक्रम में शामिल होने के लिए जमुई पहुंचे थे। उन्होंने कहा कि मैंने शुरुआती दौर में ही एक आशीर्वाद जमुई के लोगों से मांगा था, अब वापस आशीर्वाद मांग रहा हूं। मैं जवानी में जमुई आया हूं और यहाँ से बुजुर्ग बनकर ही जाना चाहता हूं। चिराग के इस बयान के बाद माना जा रहा है कि वे अपने चाचा और रालोजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष पशुपति पारस के लिए हाजीपुर सीट छोड़ सकते हैं। हालांकि मीडिया से बातचीत में चिराग ने ये भी कहा कि ये चुनावी गणित है, कौन कहां से चुनाव लड़ता है समय आने पर बता दिया जाएगा। पारस पहले ही कह चुके हैं कि हम हाजीपुर से ही चुनाव लड़ेंगे। चिराग जमुई का प्रतिनिधित्व करते हैं, वे क्यों अपना जनता को छोड़ना चाहते हैं। स्वतंत्रता दिवस पर गांधी मैदान में बारह विभाग की झांकियां, नोडल अफसर बनाए गए, निवेश और वन स्टॉप सेंटर रहेगा खास आकर्षण।
पंद्रह अगस्त को देश भर में स्वतंत्रता दिवस मनाया जाएगा। पटना के ऐतिहासिक गांधी मैदान में 15 अगस्त को परेड की तैयारियां हो रही है। वहां इस बार पटना के गांधी मैदान में बिहार सरकार के विभागों की झांकियां परेड के साथ दिखेगी। 15 अगस्त के मौके पर इस बार 12 विभागों की झांकियां आकर्षण का केंद्र बनेगी। इसमें पर्यटन विभाग, महिला एवं बाल विकास निगम, मद्य निषेध विभाग, जीविका सहित 12 विभागों की झांकियां आकर्षण का केंद्र रहेगी, जिसमें वाटर स्पोर्ट्स स्टॉप सेंटर, नशा मुक्ति बिहार में निवेश आकर्षण का केंद्र रहेगा। तेरह अगस्त को राम नाम से गूंजेगा पटना। ग्यारह हजार राम भक्त करेंगे सामूहिक हनुमान चालीसा का पाठ, बनेगा 500 किलो का एक लड्डू। आगामी तेरह अगस्त को राम नाम से गूंजेगा पटना शहर। रविवार तेरह अगस्त को हम सबके राम कार्यक्रम के तहत पटना में ग्यारह हजार राम भक्तों द्वारा सामूहिक हनुमान चालीसा का पाठ किया जाएगा। ये पाठ गुलजार बाग मैदान पटना सिटी में किया जाएगा। इस कार्यक्रम का मुख्य आकर्षण 500 किलो का एक लड्डू और भव्य राम दरबार होगा। कार्यक्रम में सभी राम भक्त को हनुमान चालीसा का वितरण भी किया जाएगा। पटना के विभिन्न क्षेत्रों से महावीरी झंडा कार्यक्रम स्थल पर पहुंचेगा। इसके बाद कार्यक्रम के बाद बिहार, उत्तर प्रदेश, झारखंड के 90 जिलों से रथ यात्रा निकाली जाएगी, जिसकी शुरुआत अयोध्या से और समापन पटना में होगा। पीएम मोदी ने बिहार के उनचास रेलवे स्टेशनों के कायाकल्प की रखा रखी आधारशिला। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को बिहार को बड़ा सौगात दिया है। राज्य के उनचास रेलवे स्टेशनों के काला कलाकल्प के लिए अमृत भारत स्कीम के तहत पूर्ण विकास कार्यों को पीएम मोदी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से शिलान्यास किया। पीएम मोदी ने कहा कि हर अमृत स्टेशन शहर की आधुनिक आकांक्षाओं और प्राचीन विरासत का प्रतीक बनेगा। वहीं अमृत भारत स्टेशन योजना के अंतर्गत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा वर्चुअल माध्यम से पूर्व मध्य रेल के संतावन स्टेशनों के पूर्ण विकास का शिलान्यास किया गया है। इसमें बिहार के उनचास स्टेशन शामिल है। पहले चरण में 508 स्टेशनों को शामिल किया गया है, जिन पर चौबीस हजार चार सौ सत्तर करोड़ रुपए की लागत आएगी। अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत देश भर में 1309 स्टेशनों का आधुनिकीकरण किया जाएगा, जिसका पहला चरण 6 अगस्त को आरंभ होगा। सरकारी अस्पतालों में 18-19 अगस्त को ओपीडी रहेगा ठप, बिहार स्वास्थ्य सेवा संघ ने क्यों किया ऐलान? देखिए, बिहार के सरकारी चिकित्सक 16 व 17 अगस्त को काली पट्टी बांधकर काम करेंगे, जबकि 18 व 19 अगस्त को ओपीडी में काम नहीं करेंगे। ओपीडी से हड़ताल पर रहेंगे। बिपार्ड गया में प्रशिक्षण के दौरान चिकित्सकों के साथ हुए दुर्व्यवहार और लंबित मांगों के समर्थन में बिहार स्वास्थ्य सेवा संघ ने यह निर्णय लिया है।
रविवार को आईएमए हॉल में बिहार स्वास्थ्य सेवा संघ के कोर कमेटी की बैठक हुई। बैठक में संघ के सदस्यों ने कार्यस्थल पर पुख्ता सुरक्षा व्यवस्था बहाल करने की मांग की। संघ ने ये भी मांग की कि कार्यस्थल पर स्वास्थ्य पुलिस बल की व्यवस्था की जाए, मेडिकल प्रोटेक्शन एक्ट के तहत कार्यवाही सुनिश्चित हो। राज्य में खुलेंगे तीन नए सरकारी आईटीआई। राज्य में तीन नए सरकारी आईटीआई खुलेंगे। श्रम संसाधन विभाग ने इस दिशा में कार्रवाई शुरू कर दी है। नए संस्थान औरंगाबाद के नवीन नगर, वैशाली के राघोपुर और सारण के गरखा में खुलेंगे। विभागीय अधिकारियों के अनुसार नवीनगर बिजली घर ने आईटीआई के लिए भवन बना दिया है, साथ ही आवश्यक मशीन भी स्थापित कर दी है। बिहार सरकार इसे अधिग्रहित कर इसका संचालन करेगी, जबकि गरखा और राघोपुर में फिलहाल अस्थायी भवन में आईटीआई खुलेंगे। आने वाले वर्षों में इन दोनों स्थानों पर अस्थायी भवन का निर्माण किया जाएगा। तीनों स्वास्थ्य में electrician, fitter, electronics, solar technology, electrician, mechanic, diesel व वेल्डर ट्रेड की पढ़ाई होगी। नए आईटीआई में चौदह यूनिट से अधिक की स्वीकृति दी गई है। इसमें 150 छात्रों का हर वर्ष नामांकन हो जा सकेगा। नवीनगर में इस वर्ष तो गड़खा और राघोपुर में अगले सत्र के नामांकन शुरू होने के आसार है। तीनों संस्थान के खुलने से राज्य में सरकारी आईटीआई की संख्या एक सौ बावन हो जाएगी। बिहारी चालान से राजस्व जुटाने में पांचवें स्थान पर। बिहारी चालान से राजस्व अर्जित करने के मामले में देश के पांच राज्यों में शामिल हो गया है। बीते छह माह में बिहार ने इस क्षेत्र में जबरदस्त प्रगति की है। केंद्र सरकार के आंकड़ों के अनुसार बिहार ने पूरे देश में पांचवां स्थान प्राप्त किया है। परिवहन मंत्रालय ने छह माह के राजस्व को लेकर रिपोर्ट जारी की है। इसमें बिहार ने पहले ही अपेक्षा बेहतर काम किया है। केंद्र के आंकड़ों के अनुसार ई चालान में बिहार ने इस दौरान 138 करोड़ रुपए जुटाए हैं। यही नहीं, पूरे देश के राजस्थान, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, महाराष्ट्र के बाद बिहार का ही स्थान है। पिछले दिनों बिहार में ई चालान काटने में तेजी आई है। जुर्माना वसूली भी काफी बढ़ी है, इसीलिए पहली बार उसने ई चालान सेक्टर में इतना प्रभावी प्रदर्शन किया है। सुरक्षित यातायात को लेकर राज्य सरकार ने बीते दिनों हर क्षेत्र में सावधानी बरतनी शुरू की है। लोगों को जागरूक किया गया है। एक अभियान के रूप में इसे पूरे प्रदेश में चलाया जा रहा है। इससे काफी अच्छे परिणाम सामने आए। बिहार के 9000 से अधिक डाकघरों में मिलेगा तिरंगा। हर घर तिरंगा अभियान को लेकर डाक विभाग बिहार सर्किल ने तैयारी शुरू कर दी है। स्वतंत्रता दिवस के दिन हर घर में तिरंगा फहराने और लोगों में देशभक्ति और राष्ट्रीयता की भावना को कायम रखने के लिए डाक विभाग तैयार है। इस वर्ष देश अपना सतहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मनाएगा। इस अवसर पर देश भर में तेरह से पंद्रह अगस्त तक हर घर तिरंगा अभियान चलेगा।